हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल AGRIPARADISE में। और जैसा कि जानते हैं आपकी सरकार घोषणा कर चुकी है कि आप लोग प्रमोट कर दिए जाएंगे जो कक्षा ग्यारह और बारह के विद्यार्थी हैं, तो इसलिए आपके पास बहुत ही अच्छा मौका है, बहुत ही टाइम भी है आपके पास कि आप B S C A जी के लिए तैयारी कर सकें। मतलब आप अगर B S C A जी के लिए कोई कहीं भी entrance exam देंगे जाके तो उसमें आपसे पेपर पूछा जाएगा, तो जो पेपर होगा वो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस वाला आएगा। तो उसी के लिए हम आपके लिए आज कुछ ऐसे क्वेश्चंस लेके आए हैं जो UPCATET में पूछे जा चुके हैं। UPCATET जिसमें सी एस ए आता है तो उसमें पूछे जा चुके हैं, तो इससे आपकी तैयारी में बहुत ही सहायता मिलेगी आपको। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं हम लोग, चलिए आज के सेशन को। तो जो हमारा पहला क्वेश्चन है वो कह रहा है कि फूल गोभी में बटनिंग किसकी कमी से होती है। तो पहले देख लेते हैं बटनिंग क्या होता है। तो जैसा कि आप फोटो देख रहे हैं ये फूल गोभी की है हमारी, ठीक है। अब ये आपने देखा होगा जब आप खरीद के लाते हैं तो ये जो सफ़ेद सफ़ेद होता है, ठीक है। अब यहाँ पे देख लीजिए जुड़ा हुआ नहीं है, अलग अलग है, बटन का है, छोटे छोटे, देखिए छोटे छोटे आकार का है, इसलिए इसको बटन बोल दिया गया, ठीक, इसलिए बटन आकार के हो गए हैं। अब इनको कह दिया जाए कि बोला क्या जाता है जो सफ़ेद सफ़ेद होता है, इसको कर्ड बोला जाता है, C U R D curd, ठीक है। अब यहाँ पे देख रहे हैं आप बटन के आकार के हो गए हैं, तो इसका कारण यह है कि ये बटन के आकार के इस वजह से हो गए क्योंकि इसमें नाइट्रोजन की क्या हो गई है, कमी हो गई है। तो जब आपकी फूल गोभी की फसल में नाइट्रोजन की कमी हो जाएगी तो उससे क्या हो जाएगा, बटनिंग हो जाएगा। बटनिंग हो जाएगा तो आपके जो कर्ड होंगे वो क्या हो जाएंगे, बटन के आकार के हो जाएंगे। अब यहाँ से एक और क्वेश्चन बन जाता है दोस्तों कि जो फूल गोभी होता है उसके फल को हम लोग क्या कहते हैं, फल या फिर फ्रूट को जो हम लोग खाते हैं उसको क्या कहते हैं, तो उसको हम लोग कर्ड बोलते हैं, जैसा कि हम आपको अभी बता चुके हैं, ठीक। कर्ड क्यों बोलते हैं, क्योंकि आप जानते हैं कि आप ये सफ़ेद वाला हिस्सा ही खाते हैं इसका। अभी हमने आपको बताया कि इसको हम कर्ड बोलते हैं। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये सब समझ में आया होगा। अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा दूसरा क्वेश्चन कह रहा है कि मिर्च में जो चरचराहट या फिर हम कहते हैं चरपराहट जो होती है वो किस कारण होती है। अब इसको अंग्रेजी में कभी-कभी पूछ देंगे आपसे कि पंगेंसी, मिर्च में जो पंगेंसी होगी वो किस कारण होगी, तो यहाँ पे जो तीसरा ऑप्शन है वो सही हो जाएगा, कैप्सेसिन। अब यहाँ पे एक कंफ्यूजन वाला क्वेश्चन आपके सामने और डाल देते हैं कि जैसे आप यहाँ पे फोटो पे देख रहे हैं ये हरे रंग की मिर्च है, लाल रंग की मिर्च है, तो लाल रंग मिर्च का पूछ देंगे किस कारण से होता है। तो देख रहे हैं आप दोस्तों यहाँ पे जैसे एक ऑप्शन में दिया गया है कैप्सेंथिन, इधर देखिए क्या लिखा था कैप्सेसिन, इधर लिखा है कैप्सेंथिन, बहुत ही थोड़ा सा अंतर है। तो अगर पूछ लिया जाए लाल रंग तो ये हो जाएगा कैप्सेंथिन के कारण, ठीक है। अगर पूछ लिया जाए चरचराहट या कड़ुआपन या चरपराहट तो ये हो जाएगा कैप्सेसिन के कारण। बहुत ही कंफ्यूजन वाला है दोस्तों, इसको याद जरूर रखिएगा ध्यान से, और ये पूछा जा चुका है। अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारा कह रहा है कि किस सिंचाई विधि से जल प्रयोग क्षमता सर्वाधिक होती है। मतलब ऐसी कौन सी विधि है जहाँ पे जो आप जल देंगे अपने फील्ड को वो सबसे ज़्यादा यूज़ हो पाएगा। अब जैसे क्या होता है, आप धान के खेत, धान के खेत में देखते होंगे कि आप बाढ़ विधि का प्रयोग करते हैं, फ्लडिंग कर देते हैं, तो उससे क्या होता है पानी बहुत ज़्यादा नष्ट भी हो जाता है। तो ज़्यादातर वैसे हम लोग क्या देखा जाए तो फ्लडिंग ही करी जाती है, सीधे आपने इंजन लगाया और फ्लडिंग कर दी अपने खेत में पाइप डाल के, तो उससे क्या होता है जल नष्ट भी बहुत होता है।
तो यहाँ पे एक ऑप्शन दिया गया फुआर विधि, ये भी बहुत अच्छी विधि है जिसको हम लोग स्प्रिंकलर बोलते हैं अंग्रेजी में, ठीक है। लेकिन अगर पूछा जाए, यहाँ पे पूछ रहा है सबसे सर्वाधिक किसमें होता है, तो याद रखिएगा सबसे सर्वाधिक आपका टपका विधि में होता है। टपका विधि, टपका विधि हम लोग इंग्लिश में क्या बोलते हैं इसको, ड्रिप इरिगेशन। इसमें क्या होता है, सीधे आपके जड़ों के पास जल मिल जाता है बूंद बूंद के रूप में। देखिए जैसे ये आपको फोटो में दिख रहा है कि ये देखिए बूंद गिर रही है जल की, तो सीधे आपके पौधे के पास ही गिरेगी जाके, जिससे क्या होगा, जल का जल नष्ट बिल्कुल होगा ही नहीं और सीधे सर्वाधिक यूज भी होगा। अब यहाँ से दोस्तों सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाला प्रश्न हम आपको अभी बताने जा रहे हैं, जो सबसे ज़्यादा पूछा जा सकता है कि जो ड्रिप इरिगेशन है या टपका विधि है, ठीक है, ये किस देश ने विकसित करी थी या किस देश से लाई गई है भारत में, तो ये लाई गई है आपकी इजराइल से। बहुत पूछा जाता है, जब मैंने पेपर दिया गया था तब भी पूछा गया था, और जो मैंने और बच्चों को पढ़ाया गया उन्होंने जब पेपर दिया था तब भी ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो किस कहाँ से विकसित हुई है ये टेक्निक, ये इजराइल से विकसित हुई है। तो उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। अब बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न जो है हमारा टिक्का रोग। देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जैसे आपने पढ़ा होगा धान में लगता है खैरा रोग, ठीक है, बहुत पूछा जाता है, हर एग्जाम में लगभग पूछ, पूछ लिया जाता है आज भी, ठीक है, बहुत ही पुराना क्वेश्चन, लेकिन आज भी हर एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि धान में खैरा रोग किसकी कमी से होता है। तो आप जानते हैं कि भैया जिंक की कमी से हमारा खैरा रोग हो जाता है। वैसे ही टिक्का रोग पूछते हैं किसमें होता है। टिक्का रोग सबसे ज़्यादा होता है मूंगफली में, सबसे ज़्यादा क्या होता ही मूंगफली में है। अब यहाँ से एक और क्वेश्चन बन सकता है आपके आगे, तो टिक्का रोग जो है वो किसके कारण होता है, तो फफूंद के कारण होता है, जिसको हम अंग्रेजी में फंगस बोलते हैं। अब हो सकता है कि फंगस का नाम भी पूछ ले, तो फंगस का नाम हम आपको अभी बताएंगे। पहले देखिए टिक्का डिजीज जो है वो इंग्लिश वालों के लिए याद करना बहुत सरल है, कारण बताते हैं आपको क्यों। देखिए इसको हम लोग अंग्रेजी में जो है वो कहते हैं लीफ स्पॉट डिजीज। लीफ का मतलब पत्ती और स्पॉट का मतलब धब्बा, ठीक। कितना सरल है देखिए, मतलब जब पत्तियों पे धब्बे बन गए या देखिए भूरे भूरे रंग के, तो कौन सा रोग लग गया, टिक्का रोग लग गया। बहुत सरल। किस कारण लगा, फंगस के कारण। कौन सी फंगस, फंगस का नाम थोड़ा दोस्तों देखिए कठिन है, याद रखिएगा, सर्कोस्पोरा, लेकिन याद आपको करना पड़ेगा क्योंकि बहुत बार पूछा गया है ये, परसोनाटा, ठीक। और एक दूसरा फंगस भी लगता है इसमें, एक होता है अरेकिडिकोला। अगर छोटे छोटे धब्बे बनेंगे आपकी पत्तियों पे तो वो बनेंगे सर्कोस्पोरा परसोनोटा की वजह से, और अगर बड़े बड़े धब्बे बन रहे हैं तो वो अरेकिडिकोला की वजह से पड़ेंगे। नाम देख लीजिए, हो सकता है कि आपके अगर पेपर में आ जाए तो आप, आपको अगर ध्यान में रहा कि मैंने पढ़ाया था तो आप उस पर टिक मार सकते हैं, तो आपको फ़ायदा करेगा ये चीज़। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। उम्मीद है आपको चीज़ें समझ में आ रही होंगी। अगर नहीं समझ में आ रही हैं तो आप कमेंट बॉक्स में दोबारा पूछ सकते हैं, मैं आपको फिर से बता दूंगा। और हम लोग का व्हाट्सएप ग्रुप आप जरूर ज्वाइन करिए, क्योंकि वहाँ पे मैं ऐसे क्वेश्चन डालते ही रहता हूँ जो आपके लिए बहुत ही सहायक हो रहेंगे। अब बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ।
कह रहा हरी खाद, तो पहले आप देख लीजिए हरी खाद होता क्या है। जैसे आपने जो हरी खाद वाली फसलें जो होती हैं वो क्या करते हैं, आप खेत में उगा लेते हैं, ठीक है। अब जैसे मान लिया कि आप तीन सीजन जानते होंगे, आपने पढ़े होंगे खरीफ, रबी, जायद। तो हुआ क्या कि आपने कोई एक सीजन में अपना खेत को खाली छोड़ दिया, तो आप क्या करते हैं, अपनी जो भूमि की उर्वरता होती है उसको बढ़ाने के लिए उस उस सीजन में हरी खाद वाली फसल उगा देते हैं, ठीक है। जिससे क्या होगा, हरी खाद की फसल आपने उगाई, जब वो पुष्पा अवस्था या फ्लावरिंग स्टेज पे पहुंच गई तो आप उसने उसमें आपने हल चला दिया, ट्रैक्टर चला दिया, जिससे क्या होगा कि वो उसी में पलट जाएगी और मिट्टी में मिल जाएगी, जिससे मिट्टी को क्या मिल जाएगा, पोषक तत्व मिल जाएंगे। इसीलिए आप हरी खाद की फसल को उगाते हैं। दूसरा तरीका होता है हरी खाद को देने का कि आपने कहीं और से चीज़ें लेके आए, कलेक्ट कर लिया, जैसे कहीं और आपकी पत्तियां पड़ी थी या टहनियाँ पड़ी थी, उनको उठा के लाए, एक जगह इकट्ठा कर लिया और अपने अपने खेत में डाल दिया उसको, ठीक है। तो यहाँ से भी आप, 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 आप अपने खेत को हरी खाद दे सकते। तो अब यहाँ पे क्वेश्चन क्या पूछा गया गया पूछा क्या गया है कि हरी खाद के तौर पर उगाई जाने वाली फसलें जिस कुल से होती है वो कौन सा कुल है। तो आपने तो पढ़ा है कि लेगुमिनेसी होती है, ठीक है, लेगुमिनेसी, लेकिन यहाँ पे ऑप्शन तो लेगुमिनेसी का कोई है ही नहीं। तो जैसे यहाँ पे जैसे सोलेनेसी है, तो आप क्या कर सकते हैं कि सोलेनेसी हो नहीं सकता, क्योंकि उसमें आता है क्या आपका आता है, आलू आता है, तंबाकू आता है। दूसरा आपको दिया गया है पोएसी, पोएसी का दूसरा नाम होता है ग्रेमिनी। अब इसमें आपकी अनाज वाली फसलें आती हैं तो ये तो हो नहीं सकता। यहाँ पे तीसरा ऑप्शन क्या हुआ, फेबेसी। फेबेसी आपका दूसरा नाम है किसका, लेगुमिनेसी का। याद रखिएगा दोस्तों, फेबेसी किसका नाम है, दूसरा नाम है आपका लेगुमिनेसी का। जैसे पोएसी आपका दूसरा नाम है किसका, ग्रेमिनी का। वैसे हरी खाद की फसल किससे होती है, कौन से कुल में होती है, लेगुमिनेसी या फेबेसी में। तो उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ रही होंगी चीज़ें। अब बढ़ेंगे हम लोग अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। साइट्रिक अम्ल जो होता है वो किसमें पाया जाता है? ये तो बहुत सरल क्वेश्चन है। देखिए आप तुक्का मार भी सकते हैं अगर आपको नहीं आता है तो नींबू में, जैसे नींबू जो खट्टा होता है वो साइट्रिक अम्ल के कारण ही होता है, ठीक है। अब यहाँ से एक और क्वेश्चन पूछा जाएगा कि सेब में कौन सा अम्ल होता है, तो ये भी इंपॉर्टेंट है। तो आप देख लीजिए मैलिक अम्ल जो होता है, मैलिक अम्ल वो सेब में पाया जाता है। अब लीची से भी ये क्वेश्चन बहुत पूछते हैं। देखिए आपने पढ़ा भी होगा अगर कक्षा बारह में कि जो लीची की जो प्रवर्धन विधि है, प्रवर्धन विधि, अगर मात्राएं गलत हो जाए तो क्षमा करिएगा, मेरी हिंदी इतनी अच्छी नहीं है। तो प्रवर्धन विधि जो है वो गूटी विधि होती है, गूटी विधि, ठीक है, गूटी विधि, जिसको हम लोग एयर लेयरिंग बोलते हैं इंग्लिश में। तो ये पूछा जाता है कि जो लीची आप उगाते हैं वो उसमें कौन सी प्रवर्धन विधि करते हैं, कैसे लगाते हैं लीची को, तो गूटी विधि के द्वारा लगाई जाती है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हो सकता है हमारा लास्ट क्वेश्चन हो। यस, लास्ट क्वेश्चन है हमारा आज के सेशन का। तो ये क्वेश्चन भी सरल है लेकिन पूछा जरूर जाता है दोस्तों, कितना भी सरल क्वेश्चन हो ये पूछा जरूर जाता है। एक जैसे खैरा रोग वाला बहुत पूछा जाता है, टिक्का रोग बहुत पूछा जाता है, ऐसे ही ये केशीय जल बहुत पूछा जाता है कि कौन सा जल आपके पौधों के लिए महत्वपूर्ण है, तो केशीय जल है। वैसे तो तीन प्रकार के होते हैं जल, एक आर्द्रताग्राही और एक गुरुत्वाकर्षण वाला होता है। गुरुत्वाकर्षण वाला तो आपकी मृदा में रुकता ही नहीं है, क्यों? क्योंकि उस पर ग्रेविटेशनल फोर्स लग रही है तो वो सीधे चलता चला जाएगा जमीन के नीचे और सीधे आपका वाटर टेबल में मिल जाएगा।
और बचता है फिर आर्द्रताग्राही जल। अब जो आपके मृदा के कण होते हैं वो इसको बहुत जकड़ के रखते हैं, आर्द्रताग्राही जल जो होता है उसको बहुत होल्ड करके रखते हैं, बहुत ज़्यादा इनका टेंशन होता है, तो इसीलिए ये आपके पौधे इनसे ले ही नहीं सकते। तो बचता क्या है आपके पास? केवल केशीय जल। इसीलिए पौधे कौन सा जल उपयोग करते हैं? केशीय जल। तो उम्मीद करता हूँ आपको आज का सेशन पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो लाइक करिए हमारी वीडियो को, सब्सक्राइब करिए और जल्दी ही हम आपकी तैयारी के लिए अगला सेशन लेके आएंगे। Thank you.